स्वागत है आपका Renu's Food Junction में। आज हम बना रहे हैं शादी पार्टियों में बनने वाली aaloo parwal की ख़ास rasdar sabji. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो कर दीजिएगा एक लाइक और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। चलिए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। इसके लिए मैंने ले लिया है कढ़ाई। कढ़ाई में डाला दो से तीन चम्मच तेल और परवल को मैंने ऐसे बीज से दो टुकड़ों में काट रखा है। ये छोटे वाले परवल हैं, इसमें बीज कम होते हैं या ना के बराबर ही होते हैं। इसकी सब्ज़ी और ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। तो इसको काट करके धो करके मैंने ले लिया हुआ था। अब हम कर लेते हैं इसे फ्राई। बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डाला मैंने फ्राई करने के लिए, एक दो चम्मच ही ऑयल है। और इसे हम थोड़ा चलाते हुए अच्छे से लाल करके फ्राई करेंगे, थोड़ा सा ये गोल्डन सा हो जाए, कच्चा नहीं रहना चाहिए बिल्कुल भी। और लगभग ये होने वाला है फ्राई हमारा। देखिए इस कलर का हो जाना चाहिए बिल्कुल। परवल को जितने अच्छे से फ्राई करेंगे तो सब्ज़ी हमारी उतनी ही टेस्टी बनेगी। मैं निकाल लेती हूँ इसे। अभी मैंने इसमें डाल दिया उसी ऑयल में एक चम्मच के करीब जीरा, दो तेज़पत्ता और एक या दो सूखी लाल मिर्च तड़के के लिए। और ये दो प्याज को मैंने पतली स्लाइस में काट रखा हुआ था, डाल देंगे हम ये प्याज और चलाते हुए इसे भी भून लेंगे। जैसे कि मैं अपनी और बाकी रेसिपीज़ में बताती हूँ कि प्याज को थोड़ा कम आंच पे अच्छे से भूनिए तो आपकी ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आता है। अगर प्याज सही से नहीं भुना हो तो ग्रेवी में वो कलर नहीं आ पाता सही से। तो हम इसे मीडियम आंच पे ही चलाते हुए भून लेंगे थोड़ा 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 सा गोल्डन हो जाए प्याज हमारा। अब हम डाल देते हैं इसमें कुछ मसाला। मैंने छः से सात कली लहसुन, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक बड़ा प्याज, सबको एक साथ पेस्ट बना लिया हुआ है। और डाल देंगे हम ये पेस्ट इसमें। अदरक लहसुन प्याज का पेस्ट डालने के बाद हमें इसे थोड़ा अच्छे से भूनना होता है ताकि अदरक लहसुन और प्याज का कच्चापन टेस्ट निकल जाए। अगर हम ये पीस करके डालते हैं और ये इसे सही से नहीं भूनेंगे तो सब्जी में एक सही से स्वाद नहीं आएगा, कच्चापन सा रह जाता है मसालों का, तो अच्छा नहीं लगता वो फिर खाने में। अब ये भुन चुका है लगभग। अब हम इसमें डाल देंगे सूखे मसाले। मैंने डाला इसमें लाल मिर्च एक से डेढ़ चम्मच के करीब। डालेंगे इसमें धनिया, ये भी एक से दो चम्मच के करीब मैंने डाला हुआ है। मसाले इसमें मीडियम रेंज में ही डलते हैं थोड़े। और हल्दी डाल दिया और डाला नमक स्वाद के अनुसार। नमक कुछ लोग कम कुछ लोग ज़्यादा खाते हैं तो अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं वो। और सभी को हम करछी से चलाते हुए भून लेंगे इसे। प्याज को दबा दबा करके भूनेंगे। और मैंने नमक डाल दिया हुआ है तो प्याज गलता जाएगा। मैंने पूरी सब्जी के लिए नमक अभी नहीं डाला है इसमें, थोड़ा कम ही डाला है। डाल देंगे इसमें कटा हुआ दो टमाटर, एक या दो, आपको जितना खट्टापन पसंद हो सब्जी में उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। और सभी मसालों को हम करछी से दबाते हुए भून लेंगे ताकि सभी प्याज टमाटर अच्छे से गलते जाएं। इस टाइम पे नमक डाल देने से प्याज टमाटर गल जाते हैं सही से।
लेकिन आपको अंदाज़ा रखना होगा कि नमक पहले भी डाला हुआ था और ग्रेवी डालने के बाद हम इसमें उसके हिसाब से थोड़ा नमक और डालेंगे। भून लेते हैं मसालों को। मसाले जब ऑयल ऊपर आने लगे, सेपरेट होने लगे, इसका मतलब मसाले भून चुके हैं हमारे। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच के ये करीब ये कसूरी मेथी। ये थोड़ी सी कसूरी मेथी आपकी सब्ज़ी में एक अलग ही स्वाद ला देगा। शादी पार्टियों में जो सब्जियों का ख़ास स्वाद होता है ना gravy wali sabji का, बिल्कुल वैसा ही स्वाद आएगा आपकी सब्ज़ी में। छोटी सी ट्रिक है, पर ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही अच्छी बनेगी आपकी सब्ज़ी। थोड़ी सी कसूरी मेथी से आपकी सब्ज़ी का स्वाद बहुत ज़्यादा बदल जाता है। अब इसमें डाल दिया मैंने आलू। मैंने छः से सात आलू को बॉयल करके ले लिया था और इसे ऐसे ही बस तोड़ दिया था, काटना नहीं है आलू को। और तोड़ करके सीधे मसाले जब भुन जाए तो उसमें मैंने आलू को डाल दिया है। आप चाहें तो आलू को पहले फ्राई भी कर सकते हैं, जब हमने परवल फ्राई करके निकाला उस समय आप आलू को फ्राई कर सकते हैं, लेकिन उसमें वो स्वाद नहीं आएगा जो हम बनाना चाह रहे हैं, तो इसी तरह डालना ज़्यादा सही रहता है। अब डाल देते हैं ये फ्राई किया हुआ परवल भी हम। इस तरीके से आलू डालने से हमें वो शादियों वाला, पार्टियों वाला जो सब्जी होती है ना रसदार, उस टाइप का स्वाद मिलेगा आपको। और परवल भी डाल दिया मैंने, ये फ्राई किया हुआ, दोनों को कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। और इसे एक से दो मिनट हम भूनेंगे आलू और परवल को डालने के बाद मसालों के साथ, ताकि सभी मसाले आपस में अच्छे से घुल मिल जाएं। मसाले का स्वाद aaloo parwal में मिल जाए अच्छे से। आलू को हमने पहले से फ्राई नहीं किया तो होता ये है कि ये आलू मसाले का स्वाद अच्छी तरह से सोख लेते हैं। तो भून लिया मैंने इसे एक से दो मिनट के लिए। पानी नहीं डाला मैंने अभी तक इसमें। अब डाल देते हैं हम इसमें थोड़ा सा पानी और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। आलू को काट कर नहीं डालना है इस सब्जी में, बिल्कुल बस हाथ से आप फोड़ करके डाल दीजिए। कुछ टुकड़े बड़े-बड़े हैं, कुछ छोटे हैं। इस सब्जी में ऐसे ही अच्छा लगता है ये आलू। इसमें डाल देंगे हम ग्रेवी के लिए थोड़ा सा और नमक। अगर आपको इसी तरीके से रखना है, सूखी रखनी है सब्जी, तो आप उसी हिसाब से नमक डालिए। मैं थोड़ी ग्रेवी वाली बना रही हूँ आज, तो डाल दिया मैंने इसमें नमक। और ग्रेवी के लिए डाला थोड़ा सा और पानी। मिक्स कर देते हैं पानी डालने के बाद हम इसे अच्छे से। मैं शायद थोड़ी सी ग्रेवी और डालूँगी इसमें, इतनी मुझे चाहिए तो थोड़ा सा पानी और डालना होगा ताकि मुझे मिल जाए इतना पकने के बाद। डाल दिया मैंने थोड़ा सा और पानी इसमें।
और इसे मिक्स करके तब हम, अब हम इसमें डालेंगे फ्रेशली कुटा हुआ गरम मसाला, जो कि मैंने घर पे खुद अभी अभी कूट के बनाया है। डाल देते हैं हम वो गरम मसाला। इसमें जीरा और कुछ खड़े गरम मसाले। आप पैकेट का भी गरम मसाला डाल सकते हैं, पर इसमें वो बात नहीं होती जो ये फ्रेशली कुटे हुए गरम मसाले में होती है। इससे सब्ज़ी का स्वाद आपका अलग ही बनता है, बिल्कुल। और सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे हम। गरम मसाला पहले ही डाल दिया हुआ है मैंने, क्योंकि ज़्यादा नहीं पकाना अब। और इसे ढक देंगे। ढकने के बाद चार से पाँच मिनट के लिए बिल्कुल मीडियम लो पे हम इसे पकने देंगे। खोल कर देख लेते हैं अपनी सब्ज़ी को। देखिए बिल्कुल कितने अच्छे से पक चुकी है सब्ज़ी। इस तरीके से बनाएँगे आप सब्ज़ी तो बिल्कुल जो शादी पार्टियों में बनता है ना, पर aaloo parwal ki rasdar sabji, बिल्कुल वैसा स्वाद मिलेगा आपको। पक गई है लगभग हमारी ये सब्ज़ी, बिल्कुल। ग्रेवी आप अपनी इच्छा के अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने आज ज़्यादा ग्रेवी वाली बनाई है थोड़ी। तो रेडी है लगभग से हमारी ये सब्ज़ी। तो कर लेते हैं इसे। अब मैंने गैस को कर देती हूँ मैं बंद और फिर कर लूँगी इसे सर्व बाउल में। कर दिया मैंने गैस बंद। अब इसे बाउल में निकाल लेती हूँ मैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।